तो scoreboard को हमने लगा दिया यहाँ पर उसके बाद इसे lock कर देते हैं तो अब आप देख रहे हो हमारे OBS studio के अंदर ये score हमारा आ चुका है दोस्तों अगर आप भी अपने किसी local cricket match को live करना चाहते हो YouTube या Facebook पर इसके अलावा उसमें आप scoreboard भी लगाना चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए है आज के वीडियो में आपको बताऊँगा एक बहुती कमाल का scoreboard जिसे आप अपडेट भी कर सकते हो अपने scoring वगेरा इसमें कर सकते हो और ये पूरी तरह से free है इसे आप अपने mobile phone पर भी यूज़ कर सकते हो और आप अपने laptop या desktop पर भी यूज़ कर सकते हो तो आज के वीडियो में सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप इस scoreboard को OBS Studio के अंदर लगा कर local cricket match को live कर सकते हो तो आईए चलते हैं अपने PC पर तो यहाँ पर PC पर आने के बाद सबसे पहले आपको अपना OBS Studio open कर लेना है अगर आपको नहीं पता है कि OBS Studio को कैसे use करते हैं तो OBS Studio की बहुत सारी वीडियो मैंने अपने channel पर upload कर रखी हैं OBS Studio की पूरी playlist आपको हमारे channel पर मिल जाएगी वहाँ से जाकर आप OBS Studio को सीख सकते हो तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपनी setting कर लेनी है कौन सा camera आपको add करना है वो सब आप यहाँ पर कर सकते हो मैं आपको यहाँ पर एक video add करके आपको दिखा देता हूँ कि कैसे हम scoreboard को update करेंगे तो मैंने यहाँ पर पहले से ही एक scene create कर रखा है वो scene मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ तो यह वाला scene मैंने आपर add कर लिया है इसके अंदर आप देख रहे हो यहाँ पर हमारी video play हो रही है पहले से pre-recorded video मैंने आपर डाल रखी है आप चाहो तो यहाँ पर अपना direct camera add कर सकते हो जो भी आपके ground की footage है उसी इधा आपके OBS studio में आ जाएगी तो यहाँ पर आपको अपने OBS studio की सारी setting कर लेनी है अपना camera add कर लेना है, logo add कर लेना है जो भी आप यहाँ add करना चाहो वो कर सकते हो आपको commentary करनी है तो उसके लिए आपको अपना microphone भी यहाँ पर add कर लेना है अब आपको इसके अंदर free scoreboard कैसे लगाना है तो free scoreboard लगाने के लिए आपको जाना होगा एक website पर उस website का link मैंने video के description में दे रखा है उस link पर आपको click करना है तो जैसी आप उस link पर click करोगे आप click league.in की इस website पर पहुँच जाओगे यहाँ पर ही आपको scoreboard मिलने वाला है यहाँ पर आपको option दिखाई देगा login, contact, mobile mode यह सारे option आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे अब सब से पहले मैंने video के description में एक contact number दिया हुआ है उस number पर आपको contact करना है, call करनी है और वहाँ से आपको एक login ID और password मिल जाएगा बिलकुल free में आपको कोई भी charges देने की जरूरत नहीं है तो मैंने login ID और password पहले से ही ले रखा है तो मैं यहाँ पर login पर click करूँगा जैसे हम login पर click करते हैं यहाँ पर आपको अपनी login ID दे दे नहीं है यहाँ पर password दे देना है और उसके बाद simple आपको login पर click कर देना है तो जब आप इसे login करोगे अब यहाँ पर आपको इस तरह का page दिखाई देगा तो यहाँ आप देख रहे हो Asia Cup 2023 और Technosham के नाम से मैंने यहाँ पर दो टूनामेंट लिस्ट पहले से तयार कर रखी है जब आप इसमें login करोगे तो आपको यहाँ पर फिलाल कोई टूनामेंट लिस्ट दिखाई नहीं देगी आपको सिर्फ यह option दिखाई देंगे तो यहाँ पर सबसे पहला काम हमें करना है एड ए न्यू टूनामेंट जो भी आपका टूनामेंट है वो आपको यहाँ पर एड करना होगा मैं दिखाता हूँ आपको एड ए न्यू टूनामेंट पर आपको क्लिक कर देना है जैसी आप यहाँ पर क्लिक करोगे अब यहाँ पर आप अपना पूरा टूनामेंट सेट कर सकते हो मानलो आपका जो टूनामेंट चलना है उसमें आपके पांच मैच होने है दस मैच होने है वो सब आपको यहाँ पर पहले से ही एड कर लेने है यहाँ पर आपको सारी detail एड़ कर देनी है tournament name, organizer name, tournament का photo वगएरा कोई डालना है वो डाल सकते हो अब यहाँ पर आपको यह सारी detail एड़ कर देनी है मैं आपको दिखाता हूँ मैंने पहले से ही एक tournament list त्यार कर रखी है यह है ACI Cup 2023 इस पर हम किलिक करेंगे इसके अंदर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर 6 teams add कर रखी है 2 group add कर रखी है matches add कर रखी है 3 match हमने यह add कर रखी है आप अपने हिसाथ से जो भी आपके tournament में matches होने हो जितनी team है उसमें शामिल हो रही हो जितने player सामिल हो रही है सब के नाम फोटो वगएरा यहाँ add कर सकते हो तो यहाँ आप देख रहा हो मैंने दो group create कर रखे है group A, group B group A में हमारा India है, Nepal है, Pakistan है और group B में हमारा Sri Lanka है और यह बंगलादेश है, अफगानिस्तान है इस तरह से मैंने एक sample के तोर पर बना रखा है इसके अलावा India का यह जो match है हमें कौन सा match यहाँ पर detail हमें रखनी है वो सब आपको यहाँ पर show हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको एक dashboard का option आ रहा है manage tournament का option आ रहा है manage ground का option आ रहा है manage tournament date, manage group यह सब आप यहाँ से manage कर सकते हो team short name क्या रखना है group का नाम क्या रखना है team का logo लगाना है वो आप लगा सकते हो team का email ID दे सकते हो team का user password है वो आप यहाँ पर create कर सकते हो इसके अलावा यहाँ आप देख रहे हो team के नाम आ रहा है जो team हमने यहाँ पर create कर रखी है उनके नाम आ रहा है जैसे पाकिस्तान, गुरुप A, इंडिया, यह सब यहां आ रहा है, अब यहां पर आप चाहो टीम में किसी नाम को एड़ करना, चेंज करना तो आप यहां से कर सकते हो, जैसे मालो इंडिया की टीम है, यहां पर एड़िट पर जब आप किलिक करोगे तो पूरी लिस्ट आप की यहां पर आ जाएगी, जैसे इंडिया की जो हमारी टीम है, इसमें अगर आपका प्लियर का नाम किसी को चेंज करना है, कोई नाम एड़ करना है, प्लियर को चेंज करना है, वो सब यहां से एड़ कर सकते हो, इसके लावा, मैनेज टीम के बाद यहां मैनेज प्लियर का option आ रहा है अब यहां से आप player को add कर सकते हो नाम change कर सकते हो जैसे choose tournament पर हमने click किया उसके बाद Asia cup पर click किया इसके बाद आपको choose team पर option आ रहा है यहां से India select कर लेते हैं इसके बाद आप देखोगे जो players के नाम है वो यहांने शुरू हो जाएंगे first name, last name, nickname यह सब आपको यहां से add कर लेना है player की photo लगानी हो वो लगा सकते हो अब यहां पर हमारे players के नाम आ रहे हैं जो भी आपके local player हो उनके नाम आप यहां पर add कर सकते हो एडिट कर सकते हो यहां पर वो wetsman है, baller है, क्या है वो सब detail आप add कर सकते हो इंडिया है, इसी तरह से match का time कितना होगा, match का कोई text लिखना है वो लिख सकते हो, empire कौन है, empire की detail add कर सकते हो, scorer कौन है, उसका नाम यहां add कर सकते हो यह सब कुछ आप यहां पर add कर सकते हो, तो यहां पर आपको यह सारे option मिल जाते हैं, यहां पर manage team player, manage scoreboard, manage point table, logout और mobile dashboard, अब यहां पर आपको कैसे इसे use करना है, सबसे पहले यहां mobile dashboard पर आपको click कर देना है, जैसे आप mobile dashboard पर click करोगे, इस तरह का dashboard आप पर आपको दिखाई देने लगेगा, और इसे आप अपने mobile phone पर भी use कर सकते हो, mobile phone से भी आप live कर सकते हो, उसके लिए आपको एक mobile phone पर आपको यह website open करके रखनी होगी, और दूसरे mobile से आपको live करना होगा, Asia Cup 2023 tournament list आ रही है, add new tournament का option यहां मिला है, manage tournament, manage ground, manage date, manage group, manage team, manage player, manage match, manage scoreboard, सारे option आपको यहां मिल जाते हैं, तो आप इसे use कैसे करना है, सबसे पहले आपको यहां manage scoreboard पर क्लिक करना है, जैसी आप यहां क्लिक करोगे, इस तरह से page open हो जाएगा, जो भी आपने date set कर रखी है, जो match जिस date में आपने set कर रखा है, वो यहां पर show होगा, तो यहां पर हमने मालो यह उपर वाला match हम यहां देखना चाहते हैं, तो इस पर आपको क्लिक करना है, अब आपके match की detail यहां आ जाएगी, जैसे मैंने यहां set कर रखा है, match 2 बंगलादेश वर्से स्री लंका, तो यह आपका यहां यहां पर show हो जाएगा, जब इसके ऊपर आप किलिक करोगे, अब नीचे यहां देख रहे हो, यहां पर आपको दो option मिलते हैं, यहां आपका ground का नाम आ रहा है, जो हमने add कर रखा है, मुलतान cricket stadium, इसके अलावा यहां manage scoreboard का option आ रहा है, और manage दिखा सकते हो, run दिखा सकते हो, जबकि यह दूसरा वाला scoreboard है, यह वाला manage full scoreboard, इसके अंदर आप सारी detail update कर सकते हो, player wise, name wise, run wise, ball, summary वगारा सब कुछ कर सकते हो, तो सबसे पहले मैं आपको यहां पर जो पहला simple वाला scoreboard है, इसे कैसे use करेंगे, वो मैं दिखाता हूँ, यहां पर आपको manage scoreboard पर क्लिक कर देना है, अब आपको यहां पर इस तरह से option दिखाई देने लगेंगे, यहां पर आपके match की detail आ रही है, और यहां पर एक share match का option आ रहा है, share match पर क्लिक करके इस link को आप share कर सकते हो, अपनी audience के साथ, जिससे वो अपने mobile phone पर या अपने laptop पर आपके match के score को live देख पाएंगे, live update होता रहेगा, यहां पर 5 तरह की layout दिए गए हैं, इन layout को आप अपने OBS Studio या फिर जहां पर भी आप live कर रहे हो, जिस software से लाइब कर रहे हो, उसमें आप इन layout को use कर सकते हो, यह काम कैसे करता है, यहां पर आप देख रहे हैं, toss का option आ रहा है, मालो आपका toss हो चुका है, अब कौन सी team ने toss जीता है, मालो हमारा श्री लंका ने toss जीत लिया है, तो मैं यहां पर update कर दूँगा, श्री लंका, और उसके बाद यहां पर आप स्री लंका ने toss के बाद क्या चुना है, वो बैटिंग करना चाहते हैं, बॉलिंग करना चाहते हैं, तो यहां से आप select कर सकते हो, जो भी बैटिंग है, या कोई आउट हो गया तो वह आप यहां से अड़ कर सकते हो और अगर आपको शेशन एड़ करना है तो वह आप यहां से कर सकते हो तो यहां से तो हम अपडेट करते रहेंगे जो भी डेटेल आप अपडेट करोगे वह आपके scoreboard के layout पे update हो जाएगी तो मालो layout 1 हम यहाँ select करते हैं तो जो हमारा first layout है वो कुछ इस तरह का दिखाई देगा आप देख रहो इस तरह का layout आपको यहाँ दिखाई देगा और उसके बाद इसे कर देते हैं minimize तो यहाँ पर हमने अपना OBS studio open कर लिया है यह scene जो हमने यहाँ पर create किया हुआ है यहाँ पर मालो यह ground का scene चलना है अब इसके अंदर आपको क्या करना होगा यहाँ पर sources का option आ रहा है इसमें आपको plus के button पर click करना है यहाँ पर browser का option आ रहा ह जो हमने अभी copy किया था उसे हम यहाँ पर paste कर देंगे यह हमने यहाँ पर paste कर दिया उसके बाद हम इसे कर देंगे ok तो जैसी आप इसे ok करोगे आप देख सकते हो हमारा scoreboard है वो यहाँ पर आने लगा है अब इसको आप अपने हिसाब से अपनी screen पर set कर देना है scoreboard को हमने लगा दिया यहाँ पर उसके बाद इसे lock कर देते हैं तो अब आप देख रहे हो हमारे obs studio के अंदर यह score हमारा आ चुका है तो यह scoreboard हमारा obs studio के अंदर लग चुका है उसके बाद आपको obs studio की जो setting होती है अपने youtube पर live करना है या facebook पर live करना है तो उसकी stream की वगेरा आपको यहाँ पर add कर देनी है obs studio के अंदर और यहाँ से live कर देना है तो आपका match live होना start हो जाएगा अब इस scoreboard को आपको update करना है कि कितने run पढ़ गए क्या हो गया वो detail आप यहाँ से update कर सकते हो जो हमने click.in का यह scoreboard open कर रखा है अब मालो कोई हमारा यहाँ बंगलादेश मालो य गए तो यहाँ पर आप चार run show कर सकते हो जैसे चार पर click करोगे तो आप देखोगे obs studio के अंदर यहाँ पर आप देखो चार run हमारे add हो गए और आप चाहते हो यहाँ पर आपको चौका दिखाना है उपर की side है option देख रहे हो चार का option आ रहा छे का option आ रहा विक्ट का option आ फिर से hide कर दो इसी तरह से मालो अगर कोई 6 पड़ता है तो यहाँ से आप 6 इस तरह से टिक कर सकते हो तो आपको यहाँ पर 6 दिखाई दे जाएगा इसी तरह से अगर कोई विक्ट आपका दिखाना है आपको विक्ट पर टिक कर दो तो यहाँ पर विक्ट दिखाई देगा यह सब आपको यहाँ पर इस तरह के options मिल जाते हैं इसके अलावा मालो कोई यहाँ पर आउट हो रहा है तो आपको यहाँ पर out पर klik कर देना अगर कोई no wall है तो आपको यहाँ पर no wall select कर लेनी है मालो यहाँ पर मैं कर देता हूं 1 plus no wall ठीक है? इसी तरह से मालो कोई out हो रहा है तो आपको यहाँ पर out plus पर click कर देना है तो यहाँ पर वो out दिखा देगा अभी update हो जाएगा आप देख रहे हो यहाँ पर एक हमने out कर दिया तो यहाँ आप देख रहे हो बंगलादेश 8 one wicket पर 8 run निंके हो चुके हैं दूसरा प्लियर आएगा तो इसी तरह से अगला प्लियर प्ले करेगा तो मालो यहाँ पर हमारी पहली जो बॉल है उस पर हमारा जीरो गया तो मैं जीरो पर टिक कर दूँगा लेकिन आप देखो बंगलादेश यहाँ पर ओवर है जीरो पॉइंट फ्री यानि तीन वॉल हो चुकी है उसके बाद फिर से मैं तीन बना देता हूं तीन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देखो आटोमेटिकली हाँ पर रन हमारे ऐड हो रहा है 11 हो गए इसी तरह से अगर मैं यहाँ पर 6 कर देता हूं तो 6 रन यहाँ पर अपने आपेड हो जाएंगे आप 17 रन हो चुकी है इसी तरह से आप यहाँ पर शो कर सकते हो अब आपको कोई चौका शो करना च्छका शो करना उस सब आप कर सकते हो यह automatically यहाँ पर update हो जाएगा जैसे कोई player है उसने दो run बनाई तो आप दो पर click कर दो दो run यहाँ पर already अपने आप ही add हो जाएंगे और ball भी अपने आप over complete हुआ है आप देख सकतो over one complete हो गया और total over कितने वह आ गया यहाँ पर आपको run rate आ रहा है कितना run rate है दूसरी टीम का option यहाँ आ रहा है यह सब आपकी detail यहाँ पर show होती रहेगी इसके बाद जब भी आपको end करना है जो session है session आपको end करना है तो यहाँ पर session end का option आ जाता ह second session हमारा start होगा तो मालो यहाँ पर toss का option आ रहा है मैं toss पर click कर देता हूं और यहाँ पर मालो toss में हमारा Bangladesh पहले जीत गया है और उसने select की है betting ठीक है betting select की है यह मैंने here select कर दिया और उसके बाद अपडेट पर click कर देंगे जैसी आप इसे update करोगे आपके OBS में भी update हो जाए और को अपना अपडेट करते रहोगे आपके OBS में आपकी live में यह update होता रहेगा इसके अलावा यहाँ पर आपको एक option दिखाई देता है screens का आप screen पर click करो तो यहाँ से आप show कर सकते हो आप अपनी screen पर यहाँ पर show करना चाहते हो जैसे यह welcome message है welcome message मैं show कराना चाहता हूं यह welcome पर टिक करूँगा तो आप देखो कि हमारे scoreboard के उपर इस तरह से आ जाएगा यह देखो आप इसके अलावा अगर आप चाहते हो screen पर team name show करना चाहते हो यहाँ पर टिक कर दो तो यहाँ पर team know जो आपकी team है team के जो names हैं वो यहाँ पर show हो जाएंगे इसी तरह से बैं power graph जो भी आपको दिखाना है जैसे रन का जो graph बगेरा है वह अगर show करना है तो ऐसे tick कर दो इसी तरह से बिन टारगेट क्या होना चाहिए बिन अगर आप शो करना चाहते हो तो आपका टारगेट यहाँ शो हो जाएगा screen के उपर आप क्या show करना चाहते हो वह आप यहाँ स वहां से सेलेक्ट कर सकते हो यह हमारी welcome screen आ जाएगी ठीक है यहां से आप यह सेलेक्ट कर सकते हो उसके बाद जो been scoreboard है हम है शो करना है तो नहीं तो में इस्होड़ बॉर्ड को क्लिक करेंगे हमारा इस नहीं on कि शो बाद यहां पर आपको date select कर लेनी है यह match मैंने select कर लिया उसके बाद यहां आप देख रहे हो जो manage scoreboard पहले हमने इसे use किया था अब आपको full scoreboard अगर चाहिए तो आपको यहां manage full scoreboard पर click कर देना है अब manage full scoreboard पर जब आप click करोगे यहां पर आपको इस तरह का update करने का option मिल जाएगा आप पूरा match को यहां से इस तरह का scoreboard open हो जाएगा यह full scoreboard है अब इसमें आपको बहुत detail मिल जाएगी यहां से आप सब कुछ edit कर सकते हो add कर सकते हो player name आप add कर सकते हो कौन सा player खेल ला है वो सब यहां से आप add कर सकते हो उनका run कितने पड़ रहे हैं कितना average है सब detail आ रही है जैसे जो name है player का नए मारा है कितनी wall no wall कितनी है वो सब देख सकते हो run कितने हैं इसके अलावा run को update करना हो तो यहां से आप कर सकते हो आपका match अगर end हो गया match खतम हो गया आप यहां पर simple session end पर click कर दो इसके बाद okay पर click कर दो जैसे आप session end पर click करोगे यहां पर आप देख सकते हो पूरी detail आ गई target nine inning break यह सारा आपको यहां पर show हो जाएगा यहां पर इनका add आ रहा है इस तरह से आप पूरा कुछ यहां से update कर सकते हो इसके बाद यहां आप देख रहे हैं session 1 हमारे detail आ गया session 2 की detail आ गई इस तरह से आप जो भी यहां पर update करोगे वह आपका OBS के उपर update हो जाएगा और इस scoreboard को आप अपने mobile phone पर भी यूज कर सकते हो दोस्तों जैसे कि आपने देखा इस तरह से बहुत ही आसानी से आप OBS studio के अंदर अपना scoreboard लगा सकते हो इसके अंदर भी आपको एक URL का option मिलता है बहाँ पर आपको इस scoreboard का URL add कर देना है और आपको वहाँ से proper तरीके से scoreboard को add करके आप अपने local cricket match को mobile phone से भी live कर सकते हो अगर आपका कोई भी question हो कोई भी query हो comment box में comment करके पूछ सकते हो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलते है अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहन वंदे मातरम